Hello everyone, welcome to Skill IQ. Skill IQ में आपका स्वागत है। तो chapter नंबर ट्वेंटी फर्स्ट यानी कि question tags. Question tags क्या होते हैं, वैसे आगे डेफिनेशन में आपको पता चलेगा कि question tags क्या होते हैं। uh, इसमें जो है बताया गया है कि क्वेश्चंस, इसमें एक तरीके से डाउट ये जो है होता है, एक तरीके से संदेह ये जो है होता है, संदेह होता है ये, ठीक है। मतलब किसी को शक हो जाता है कि आप ये चीज़ सही है या नहीं है, बस इस क्वेश्चन टैग का सिर्फ यही मतलब होता है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे है ना सेंटेंसेस दिए गए हैं और एक ही सेंटेंस हम जो है रीड करने वाले हैं यहाँ से, और फिर आपको पता चलेगा कि क्वेश्चन टैग क्या होता है। देखिए, you love me don't you. अब यहाँ तक ये एक सेंटेंस है या फिर आप इसको कह सकते हैं कि एक स्टेटमेंट है या एक कथन है ये, और इसकी ये पुष्टि करना चाहता है, मतलब ये देखना चाहता है कि ये बात सही है या नहीं है। अब देखो, अगर ये सेंटेंस पॉजिटिव है, अगर ये सेंटेंस पॉजिटिव है तो आपका क्वेश्चन टैग जो है नेगेटिव होगा, अगर सेंटेंस नेगेटिव है तो क्वेश्चन टैग पॉजिटिव होगा। एक दूसरे के अपोजिट्स होते हैं ये, और जो लास्ट में ये है ना, ये क्वेश्चन टैग होता है, बस इतना समझ लीजिए। अब यहाँ पे देखिए, जो भी ऊपर सेंटेंसेस लिख रखे हैं हम इनको अपनी डेली लैंग्वेज में यूज़ करते हैं। जो भी स्पीकर या वक्ता होता है इस प्रकार के सेंटेंसेस में क्या करना चाहता है, वो अपने विचार या फिर अनुमान को एक्सप्रेस करता है, व्यक्त करता है, बताता है, और साथ में ही अपनी उसकी जो क्यूरियोसिटी होती है या डाउट होता है, जिज्ञासा या फिर संदेह होता है, उसका कारण जानने की कोशिश करता है। किससे? ऑडियंस से या श्रोता जो होता है, जो लिसनर, लिसनर होते हैं, ठीक है, उनसे ये स्पीकर जो है अपने स्टेटमेंट की पुष्टि चाहता है, भाई वो चीज़ सही है या वो गलत है। इस प्रकार के इंग्लिश सेंटेंसेस का फर्स्ट पार्ट जो है एसर्टिव या इम्पेरेटिव होता है और सेकंड पार्ट इंटेरोगेटिव होता है। जो सेकंड पार्ट होता है वही क्वेश्चन टैग होता है। ओके, अब बात करते हैं what is the difference between questions and question tags. सबसे पहली बात क्या है कि जो क्वेश्चंस होते हैं उनके जो है कंप्लीट सेंटेंसेस होते हैं, लेकिन जो question tags होते हैं वो कंप्लीट सेंटेंसेस नहीं होते हैं, वो जो है किसी भी सेंटेंस के लास्ट में लगते हैं। क्वेश्चंस को हम जो है इंडिपेंडेंटली पूछते हैं, बट ये इंडिपेंडेंट नहीं होते हैं, इनके आगे सेंटेंस चाहिए ही चाहिए होगा question tags के। तीसरा डिफरेंस है, जब हम किसी भी बात को नहीं जानते तो क्वेश्चंस पूछते हैं, लेकिन जब हमारे सामने कोई तथ्य, कोई अनुमान, कोई विचार प्रेजेंट किया जाता है, प्रस्तुत किया जाता है, जिससे हम पूरी तरीके से आश्वस्त नहीं होते हैं, तो हम उसकी पुष्टि के लिए क्या करते हैं, question tags पूछते हैं, ना कि क्वेश्चंस पूछते हैं। ओके, इसको हम इनफॉर्मली यूज़, फॉर्मली यूज़ करते हैं क्वेश्चंस को और question tags को इनफॉर्मली यूज़ करते हैं। क्वेश्चंस को हम जो है ऑडियंस से ये जानने की उम्मीद रखते हैं कि उसका ऑडियंस जो है निश्चित रूप से जवाब देगी, लेकिन question tags से जो है यूज़ करते हैं जब हम question tags को, तो हम जानने की कोशिश करते हैं कि ऑडियंस जो है उस स्टेटमेंट को या तो सही कहेगी या फिर उसको गलत कहेगी। मतलब डाउट को जो है एक तरीके से क्लियर कर देगी, ऐसी उम्मीद की जाती है question tags में। लेकिन क्वेश्चंस में पूरा का पूरा जवाब आपको देना पड़ता है या जवाब जो है लेने की कोशिश की जाती है। अब ऑक्सिलरी वर्ब प्लस के नोट जब हम लगाते हैं तो वो हमारे question tags यूज़ किए जाते हैं। वहाँ पे do not भी यूज़ कर सकते हैं, वहाँ पे डोंट भी यूज़ कर सकते हैं। ये शॉर्ट फॉर्म्स लिख रखी हैं अपने जो question tags में यूज़ किए जाते हैं उनकी। अब बात करते हैं फॉर्मेट की कि क्वेश्चन टैग का फॉर्मेट जो है किस प्रकार का होता है। वो दो प्रकार का होता है। अगर सेंटेंस अफर्मेटिव है तो फिर उसमें ऑक्सिलरी वर्ब आएगी, सब्जेक्ट आएगा और साइन ऑफ इंटेरोगेशन आएगा। अगर सेंटेंस नेगेटिव है तो ऑक्सिलरी वर्ब आएगी और नेगेटिव का नोट लगाना पड़ेगा और फिर सब्जेक्ट और फिर साइन ऑफ इंटेरोगेशन होगा। question tags बनाने में मेन वर्ब को कभी भी यूज़ नहीं करते हैं, सीधा हम ऑक्सिलरी वर्ब को यूज़ करते हैं। ठीक है, मेन वर्ब का मतलब क्या होता है आगे आपको समझ में आएगी बात। दूसरे नंबर पे क्या करते हैं हम, question tags में सब्जेक्ट के रूप में हम या तो देयर को यूज़ करते हैं या किसी भी प्रोनाउन को यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि पहले उसका एक सब्जेक्ट के रूप में जो भी एसर्टिव या इम्पेरेटिव अपना सेंटेंस था उसमें जो है सब्जेक्ट के रूप में उसका जिक्र हो चुका है। पीछे जब हम क्वेश्चन टैग की बात करते हैं वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ प्रोनाउन या फिर देयर या इट, इन सब का यूज़ हम करते हैं। तीसरी बात, question tags के सब्जेक्ट के रूप में आप नाउन को यूज़ नहीं करते, दूसरे रूल में ही आप इसको मर्ज कर सकते हैं। question tags में ऑक्सिलरी वर्ब्स या ऑक्सिलरी वर्ब्स प्लस के नोट को हम गिवन सेंटेंस के हिसाब से टेंस या क्वेश्चन टैग के यूज़ जो होते हैं उसके सब्जेक्ट या नंबर या पर्सन के ऊपर डिपेंड करता है। मतलब जो सेंटेंस हमारा मेन सेंटेंस होता है ना, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि क्वेश्चन टैग का सब्जेक्ट किस तरीके का होगा। किसी भी सेंटेंस के लास्ट में क्वेश्चन टैग का यूज़ हो या फिर करना हो तो क्वेश्चन टैग के ऑक्सिलरी वर्ब्स का चुनाव सेंटेंस में जो यूज़ की गई ऑक्सिलरी वर्ब है उसके ऊपर क्या करता है, डिपेंड करता है। सिक्स्थ जो पॉइंट है, किसी भी सेंटेंस में ऑक्सिलरी वर्ब्स का यूज़ नहीं किया गया है तो question tags में do, does और डिड को यूज़ करके हम क्वेश्चन टैग बना सकते हैं। बात करते हैं how to make question tags. Question tags को बनाने के रूल्स क्या-क्या हैं। सबसे पहले रूल की बात करते हैं, जब अफर्मेटिव सेंटेंस होता है उसमें क्वेश्चन टैग अगर नेगेटिव है ये तो हम क्या करेंगे, अफर्मेटिव, अ, सेंटेंस में आ, का जो क्वेश्चन टैग है वो नेगेटिव होता है, मतलब अफर्मेटिव का नेगेटिव और नेगेटिव का अफर्मेटिव question tag होता है। ये एक दूसरे के जो है अपोजिट्स होते हैं। तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, ऑक्सिलरी वर्ब का यूज़ करेंगे, फिर नोट का यूज़ करेंगे, फिर सब्जेक्ट का यूज़ करेंगे। एपी का मतलब क्या होता है, एपोस्ट्रोफ प्रोनाउन, मतलब जो भी प्रोनाउन का यूज़ किया जाता है, ठीक है। उसके बाद जो है साइन ऑफ इंटेरोगेशन का यूज़ किया जाता है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, he writes a letter doesn't he. अब यहाँ पे ये अपना मेन सेंटेंस या स्टेटमेंट है, ही राइट्स अ लेटर। अब ये पॉजिटिव है तो इसका question tag में हमें नोट का यूज़ करना होगा, मतलब ऑक्सिलरी वर्ब, फिर नोट और फिर हमारा कोई भी प्रोनाउन जो भी वाजिब हो। अब यहाँ पे ही है तो ही ही आ जाएगा, सी है तो सी ही आ जाएगा, इस तरीके से रहता है। और अगर यहाँ पे प्रॉपर नाउन दिया गया है तो उसके अकॉर्डिंग उसके जेंडर, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, मतलब जेंडर और नंबर, उन सब चीज़ों को देख के किया जाता है। ये जो है फर्स्ट रूल का अपोजिट रहेगा। अगर सेंटेंस नेगेटिव है तो question tag जो है अफर्मेटिव होता है, यानी कि पॉजिटिव जो है होता है। कैसे होता है, She does not make a noise. अब यहाँ पे ये नोट आ गया तो यहाँ पे हमें नोट देने की ज़रूरत नहीं है, डाउट पैदा तभी होगा, तो डज सी जो है यहाँ पे रहेगा। ज़्यादा इसके बारे में डिस्कशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। रूल नंबर थ्री की बात करते हैं। रूल नंबर थ्री कहता है कोई भी सेंटेंस है जिसमें नेगेटिव वर्ड्स होते हैं, जैसे कि neither, no, not, never, none, no, no one, nobody, nothing, few, little, hardly, rarely, scarcely, seldom, इस तरीके के जो वर्ड्स होते हैं ये नेगेटिविटी को बताते हैं। और जब ये यूज़ किए जाते हैं तो उनका मीनिंग जो है, उस सेंटेंस का मीनिंग ये क्या निकाल देते हैं, नेगेटिव निकाल देते हैं। तो इसको हम नेगेटिव सेंटेंस कहेंगे। तो इसका जो question tag है वो अफर्मेटिव यानी कि पॉजिटिव बनेगा। सबसे पहले ऑक्सिलरी वर्ब, फिर सब्जेक्ट और फिर हम जो है साइन ऑफ इंटेरोगेशन का यूज़ करेंगे। जैसे कि वी हैव नो फ्रेंड्स, यहाँ पे नो फ्रेंड्स में नेगेटिव हो गया हो गया तो हम जो है यहाँ पे अकॉर्डिंग टू सिचुएशन जो है हम यहाँ पे ऑक्सिलरी वर्ब को यूज़ करेंगे और अपना सब्जेक्ट दे देंगे और साइन ऑफ इंटेरोगेशन यहाँ पे दे देंगे। यहाँ पे नोट करने वाली बात ये है, अगर यहाँ पे लिटल और फ्यू की बात करते हैं, अगर ये अकेले आते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर इनके आगे आ आ गया तो ये जो है कुछ पॉजिटिविटी रखते हैं। तो अगर आ आ गया इनके पहले आ फ्यू या आ लिटल आ गया तो इनका question tag जो है नेगेटिव जो है बनेगा, क्योंकि पॉजिटिविटी ले आते हैं। जैसे कि I have a little money, तो हैव नोट आई, तो यहाँ पे हैव आई जो है नहीं बना सकते क्योंकि ये पॉजिटिविटी लेके आ जाता है।
उसके बाद रूल नंबर फोर की बात करते हैं। अफर्मेटिव इंपेरेटिव सेंटेंसेस का क्वेश्चन टैग जो है विल यू बनता है, नेगेटिव वॉन्ट यू बनेगा, ठीक है। दोनों जो है बन सकते हैं, विल यू और वॉन्ट यू जो है बन सकते हैं, दोनों के दोनों, ठीक है। जैसे कि स्विच ऑन द रेडियो, अब ये क्या है, सबसे पहली बात तो ये है आपको इम्पेरेटिव सेंटेंस का पता होना चाहिए, क्योंकि इसको बहुत सारे टॉपिक्स में हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि इम्पेरेटिव सेंटेंस किसको बोलते हैं। ओके, तो ये एक इम्पेरेटिव सेंटेंस है, इसमें आप विल यू भी इसका क्वेश्चन टैग दे सकते हैं और वॉन्ट यू भी आप इसका क्वेश्चन टैग दे सकते हैं। नेक्स्ट जो रूल है उसकी बात करते हैं। नेगेटिव इंपेरेटिव सेंटेंस का क्वेश्चन टैग जो है सिर्फ विल यू रहेगा, वॉन्ट यू बिल्कुल भी नहीं रहेगा। क्यों नहीं रहेगा? कारण यहाँ पे लिखा हुआ है, ये इसमें नोट नहीं आएगा, ठीक है, सिर्फ विल यू रहेगा। रूल नंबर सिक्स की बात करते हैं। अफर्मेटिव इंपेरेटिव सेंटेंस का प्रयोग हम मोर अर्जेंसी यानी कि बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, अति आवश्यकता है, उस चीज़ को एक्सप्रेस करने के लिए करते हैं, तो उसका क्वेश्चन टैग जो है नेगेटिव रहेगा और वो क्वेश्चन टैग क्या होगा, वॉन्ट यू जो है वो क्वेश्चन टैग होगा। इसका एग्जाम्पल देखिए, be careful while solving the sums. अब यहाँ पे be careful while solving the sums, यहाँ पे क्या है कि बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की बात है, मतलब केयरफुल रहना पड़ेगा आपको जब आपको प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है। और ये एक इम्पेरेटिव सेंटेंस है क्योंकि वर्ब से शुरू हो रहा है, इस तरीके से आप समझ लीजिए एक इम्पेरेटिव सेंटेंस है। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, इसको जो है वॉन्ट यू, ठीक है, वॉन्ट यू यहाँ पे जो है क्या देंगे आप, क्वेश्चन टैग देंगे। नेक्स्ट जो पॉइंट है, सेवन्थ पॉइंट है, इंपेरेटिव सेंटेंस की ही बात की जा रही है। अगर उससे डांट फटकार का पता चलता है, मतलब आपको डांटा फटकारा गया है, ये एक्सप्रेशन निकल के आती है, तो आप वॉन्ट यू की जगह पे कांट यू कर देंगे, ठीक है। जैसे कि use your own mind, can't you. अब यहाँ पे यूज योर ओन माइंड, इस पे बहुत कुछ डिपेंड करता है। आपने ढूंढ लिया कि इंपेरेटिव सेंटेंस है, फिर आपको ढूंढना पड़ेगा कि इसमें जो सेंस है ना, सेंस वो क्या निकल रही है। अगर सेंस किस प्रकार की निकल रही है, वो किस प्रकार की सेंस निकल रही है, उसके ऊपर जो है बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। नेक्स्ट जो रूल है वो एट्थ रूल है, लेट अस या फिर लेट्स से स्टार्ट होती हैं जो इंपेरेटिव सेंटेंसेस, अगर उनसे प्रपोजल या सजेशन यानी कि प्रस्ताव या सुझाव का बोध होता है या एक्सप्रेशन निकलती है, तो हम इसके क्वेश्चन टैग को सेल्वी में चेंज कर देते हैं। अब देखो इंपेरेटिव सेंटेंसेस के बारे में ही कितनी सारी चीज़ें आ गई हैं। अगर क्वेश्चन टैग का क्वेश्चन भी पूछा जाता है पेपर में हमसे, तो ये जो है जाहिर सी बात है आपका इंपेरेटिव सेंटेंस से ज़्यादा दिया जाएगा, क्योंकि उसमें जो है जो भी हमारा मेन सेंटेंस होता है, फर्स्ट पार्ट जो होता है सेंटेंस का, वो जो है कौन सा दिया जाएगा, वो लगभग लगभग आपको इंपेरेटिव सेंटेंस दिया जाएगा और उसके एक्सप्रेशन के ऊपर डिपेंड करेगा कि हमारा क्वेश्चन टैग क्या होगा।
जैसे कि लेट अस डांस टुगेदर, तो यहाँ पे हमारा क्या दिया गया है, एक सजेशन, एक प्रपोजल है, सजेशन तो नहीं कह सकते आप इसको, एक प्रपोजल कहेंगे दिया है, तो शैल वी आप जो है यहाँ पे क्वेश्चन टैग देंगे। नाइन्थ पॉइंट की बात करते हैं, इंपेरेटिव सेंटेंस से लेट मी, लेट के बाद मी हो सकता है, हिम हो सकता है, हर हो सकता है, देम हो सकता है, कोई भी प्रॉपर, अ, जो है नाउन हो सकता है। इससे अगर हमारा सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है तो हम जो है वहाँ पे जो नेगेटिव इंपेरेटिव सेंटेंसेस में कर रहे थे विल यू, वो क्वेश्चन टैग जो है इसको दे देंगे। Let me do this work, है ना, तो विल यू आप यहाँ पे इसको क्वेश्चन टैग देंगे। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा टेंथ पॉइंट है, ये कहता है कि किसी भी सेंटेंस में अगर यूज टू का यूज़ किया गया है तो क्वेश्चन टैग में यूज्ड नॉट या डिडंट नॉट का यूज, डिडंट का यूज़ करेंगे। डिडंट नॉट क्या होता है, डिडंट ही हो गया तो नोट लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो कहने का मतलब क्या है कि यूज्ड, यूजंट या फिर यूज्ड नॉट या फिर डिडंट यानी कि डिड नॉट, दो ही यूज़ कर सकते हैं। He use to come here, use to जहाँ पे भी आया तो यूजेंट नोट जो है आप कहेंगे, और ही आ गया तो इसके पीछे आप ही दे देंगे, दे आ गया तो आप इसके पीछे दे दे देंगे, इसी कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद इलेवेंथ पॉइंट की बात करते हैं, डेयर नोट या डेयरंट अगर दिया गया है, नीड नोट या नीडंट दिया गया है, और मार्जिनल ऑक्सिलरी वर्ब के रूप में इसको दिया गया है, ठीक है, और इसको हम किसी भी सेंटेंस में लिखते हैं तो क्वेश्चन टैग हमारा अफर्मेटिव होगा। डिड, डिड या फिर सॉरी डेयर या फिर नीड में से कोई भी, और सब्जेक्ट और साइन ऑफ इंटेरोगेशन वहाँ पे देंगे, क्योंकि नोट इनमें आ रहा है ना भाई, he dare not come here, तो यहाँ पे क्वेश्चन टैग में हमारा ही आ गया, उसके बाद यहाँ पे डेयर है तो डेयर आ जाएगा, नोट कट जाएगा और साइन ऑफ इंटेरोगेशन यहाँ पे आ जाएगा। ट्वेल्थ पॉइंट की बात करेंगे या रूल की बात करेंगे तो डेयर या नीड को अगर मेन वर्ब के रूप में यूज़ कर रखा है, अब देखो he dares to oppose his father, यहाँ पे डेयर्स है यानी कि मेन वर्ब के रूप में आप इसको यूज़ कर रहे हैं, और वहाँ पे डिफरेंस देखने की कोशिश कीजिए, he dare not come here, अब देखो डेयर उसके बाद नोट और उसके बाद कम, यहाँ पे आप इसको किसके रूप में यूज़ कर रहे हैं, मार्जिनल ऑक्सिलरी वर्ब के रूप में यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, या फिर मॉडल, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब के रूप में यूज़ आप इसको कर रहे हैं। ये डिफरेंसेस आपको देखने होंगे, कहाँ पे नीड को वर्ब के रूप में यूज़ कर रहे हैं, कहाँ पे नाउन के रूप में यूज़ कर रहे हैं, कहाँ पे मार्जिनल ऑक्सिलरी वर्ब के रूप में यूज़ कर रहे हैं। अ, ये जो है पहचानना आना चाहिए, ये पार्ट ऑफ स्पीच का जो है एक पार्ट होता है भैया, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, क्वेश्चन टैग को कुछ इस तरीके से बनाते हैं, दो तीन सेंटेंसेस देखने पड़ेंगे, कहीं चेंज ना होती हो कुछ चीज़। He dare to oppose his father, डजंट ही। अब देखो यहाँ पे डेयर्स है, समझने की कोशिश करो कि डज क्यों आया यहाँ पे। ओके, देखिए यहाँ पे किस तरीके से आया। तो he dares to oppose his father. देखो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस हो गया। ओके, क्योंकि वर्ब का फर्स्ट फॉर्म के साथ एस लगा हुआ है, डेयर्स बना रखा है, तो सिंगुलर सब्जेक्ट है तो ही आ गया। उसके बाद ही के साथ आप इसको नेगेटिव बना रहे हो तो डज यूज करोगे, डू तो यूज करोगे नहीं, क्योंकि सेंटेंस का सब्जेक्ट हमारा क्या आ रहा है, question tag का सब्जेक्ट जो है सिंगुलर आ रहा है, तो आप जो है क्या करोगे, उसके साथ जो है डज का यूज करोगे और नोट आपने देना ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नहीं एक और देखते हैं इसमें से, we need needed your help. अब यहाँ पे देखो डिडंट वी, अब यहाँ पे डिड क्यों आया, नीडेड आया, वर्ब का सेकंड फॉर्म आया, ठीक है, सेकंड फॉर्म आया है डायरेक्ट सब्जेक्ट के बाद, तो हमारा यहाँ पे पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस टेंस हो गया। ओके, तो आप यहाँ पे question tag में सब्जेक्ट अगर हमारा सिंगुलर भी होगा प्लूरल भी होगा, आ, कोई जो है इफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि डिड ही यूज़ करते हैं हम अपने पास्ट इन नेगेटिव इंडेफिनिट जो सेंटेंस होता है उसमें। ओके, तो उसके साथ हम जो है नोट भी देंगे। तो उसके बाद नेक्स्ट जो पॉइंट है ना, नोट जो है उसमें मूव करते हैं। सबसे पहले पहला पॉइंट दिया गया है, नेगेटिव question tag में ऑक्सिलरी वर्ब प्लस के नो को कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म में लिखते हैं। कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म मतलब नोट में जो है यूज करते हैं। उसके बाद I am your best teacher का question tag negative aren't not I use करेंगे, ना कि एम नोट आई यूज़ करेंगे। ये इस तरीके की चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। I am not your best teacher, इसका question tag am I use नहीं करें, एम आई यूज़ करेंगे सॉरी, ना कि आर आई यूज़ करेंगे। तो इस तरीके की चीज़ें जो है थोड़ी सी ध्यान रखने की होती हैं। अब हमारे लास्ट पड़ाव में पहुंच चुके हैं Chapter के। आ, कितना टाइम हुआ है, 18 मिनट्स। तो यहाँ पे है how to select the subjects of question tags. Question tags के सब्जेक्ट्स का चुनाव कैसे करना है, कुछ तरीके से हम question tags के सब्जेक्ट्स का चुनाव कर सकते हैं। तो question tags बनाते समय सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है the selection of the subject of the question tags, है ना। तो इसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हमें कुछ रूल्स बताए गए हैं। रूल नंबर फर्स्ट की बात करते हैं। किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट पर्सनल प्रोनाउन हो सकता है और question tag का सब्जेक्ट अगर वही पर्सनल प्रोनाउन रखना है, अगर क्या वही पर्सनल प्रोनाउन रखना है, ये बात मैं आपको इनडायरेक्टली पीछे भी जो है बता चुका हूँ, ठीक है। वहाँ पे मैंने इसीलिए फोकस नहीं किया क्योंकि मुझे पता था या आपको भी पता था, because आपके पास बुक है यार, तो आपको भी पता था या मुझे तो पता ही था क्योंकि मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो मैं, मुझे पहले पता था और इनडायरेक्टली मैं आपको बता भी चुका हूँ कि क्वेश्चन टैग प्रोनाउन में है तो क्वेश्चन टैग का सॉरी सेंटेंस अगर मेन सेंटेंस हमारा किसमें है प्रोनाउन उसका अगर सब्जेक्ट है तो क्वेश्चन टैग का सब्जेक्ट भी क्या होगा, प्रोनाउन ही होगा, जाहिर सी बात है। अगर प्रॉपर नाउन है तो भी प्रोनाउन ही होगा। तो वो तो आप देख ही सकते हैं, आसान चीज़ है रूल नंबर फर्स्ट। तो सेकंड की बात करते हैं। सेकंड में क्या है, कोई भी सेंटेंस है उसका सब्जेक्ट अगर नाउन दिया गया है तो क्वेश्चन टैग का सब्जेक्ट नाउन के नंबर, पर्सन या जेंडर के मुताबिक हम क्या करते हैं, ही कर सकते हैं, इट कर सकते हैं, सी कर सकते हैं या फिर दे कर सकते हैं। For example, Vinay and Sudhir are friends, are not they. अब ये आर किसको देख के आया, इन दोनों को देख के आया। ओके, अब दे किसको देख के आया, सुधीर और विनय दोनों को बताना था, तो इनके लिए हमने किसको यूज कर दिया, दे को यूज कर दिया। नेक्स्ट तो एक और देख लेते हैं, Rudransh has a ball, has not he. अब रुद्रांश के लिए ही यूज कर दिया हमने, हैज हमारा इजी था, इसके लिए हमने हैज को ऐसे के ऐसे ही उठा लिया। तीसरे पॉइंट की बात करते हैं, कोई भी सेंटेंस है उसके सब्जेक्ट में there, one, this, that, these, those ये सब दिए गए हैं, तो question tags में हम देयर, वन, इट या फिर दे का यूज कर सकते हैं according to the situation of the affirmative या एसर्टिव जो सेंटेंस होता है उसके। There is a book on the table. अब यहाँ पे देखो देयर का तो देयर ही आप इजीली उठा सकते हैं, फिर इज का is note हम करेंगे क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव नहीं है तो आप इसको नेगेटिव बनाएंगे, जाहिर सी बात है क्योंकि शुरुआत ही वहाँ से हुई थी। एक दो और देख लेते हैं। दिस इज your book, अब इज नॉट इट, अब यहाँ पे बुक के लिए हम इट यूज कर रहे हैं भैया, ठीक है, दिस के लिए नहीं कर रहे हैं, बुक के लिए कर रहे हैं हम। ओके, तो बुक के लिए हम इट यूज कर रहे हैं और इज नॉट तो इसके साथ हमें रखना ही होगा। तीसरा भी देख लेते हैं, these are your caps, are not they. अब हम दे किसके लिए यूज कर रहे हैं, कैप्स के लिए हम जो है दे यूज कर रहे हैं। ओके, इस तरीके की चीजें हमें देखनी होंगी। यहाँ पे नोट भी दे रखा है, उस नोट को भी देख लेते हैं। One, this, that, these, those, इन सबको नाउन के पहले यूज करते हैं तो जाहिर सी बात है ये एडजेक्टिव्स होते हैं, और अगर हम इनको बिना नाउन्स के यूज़ करते हैं तो ये हमारे क्या होते हैं, प्रोनाउंस होते हैं। ओके, इस इस चीज़ का ध्यान रखना है। आ, इनको हम सब्जेक्ट के रूप में यूज़ करते हैं तो क्वेश्चन टैग के सब्जेक्ट में हम one, this, that, these, those के बाद हम नाउन के नंबर, जेंडर पर्सन, उन सब चीज़ों के अनुसार ही हम ही, she, it और दे भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे वन के लिए one girl can do this work. अब यहाँ पे गर्ल की बात की जा रही है तो इसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, शी यूज़ करेंगे। This man always disturbed me, इसके लिए this man के लिए हम किसको यूज़ कर देंगे, ही को यूज़ कर देंगे। नेगेटिव नहीं है तो आप नेगेटिव बना देंगे। अब ये डिड कैसे आया आप जो है समझ सकते हैं, because disturbed यहाँ पे लिखा हुआ है, उससे पहले ऑलवेज है वो एक एडवर्ब लिखा गया, उससे पहले कोई भी हेल्पिंग वर्ब नहीं दिया गया। तो this is the sentence of present indefinite tense because उससे हमने उठाया है। That boy लिख दिया तो उसके लिए ही यूज़ कर दिया हमने। These books use कर दिया तो उसके लिए हमने दे, योर्स के लिए हमने जो है दे यूज़ कर दिया। ओके, तो इस तरीके की चीज़ हमारे यहाँ पे होती है। नेक्स्ट पॉइंट है फोर्थ पॉइंट या रूल। ओके, कोई भी सेंटेंस है उसके सब्जेक्ट में हम no one, any one, someone, every one, everybody, somebody, nobody, anybody ये सब यूज़ करते हैं। तो question tags को सब्जेक्ट के रूप में हम जो है इन सब के लिए किसको यूज़ करते हैं, दे को जो है यहाँ पे हम यूज़ करते हैं। कैसे करते हैं, someone stole my watch, someone, someone के लिए जो है हम दे लगाएंगे ना। वैसे समवन बताता है किसी या कोई, है ना, तो उसमें कोई एक ही होगा जो चुराने वाला होगा, लेकिन हम क्वेश्चन टैग जब बनाएंगे तो हम इसके लिए क्या कहेंगे, दे कह देंगे। ओके, नेक्स्ट है anyone can lift this box. अब या एनीवन तो एक ही व्यक्ति के लिए यूज हो सकता है, तो इसके लिए हम दे यूज ही करेंगे, कहने का मतलब ये है। उसके बाद रूल नंबर फाइव की बात करते हैं। कोई भी सेंटेंस है उसके सब्जेक्ट में everything, something, anything, no, nothing ये सब दे रखे हैं। किसी भी चीज़ को डिनोट करेंगे, किसी भी थिंग को डिनोट करेंगे तो हम इनके लिए it use करेंगे। एवरीथिंग वॉज ब्यूटीफुल या लुक्स ब्यूटीफुल, है ना, वॉज नहीं लगाएंगे फिर, एवरीथिंग लुक्स ब्यूटीफुल, है ना। अ, तो यहाँ पे हम इसके लिए it use करेंगे। अब ये डज कैसे आया आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं। एक और सेंटेंस देखिए लास्ट वाला, anything can be done for her. अब यहाँ पे इट जो है एनीथिंग के लिए हमने दे दिया है। अब यहाँ पे कैन जो है कैन को देख के ही आया है, वॉज जो है वॉज को देख के ही आया है, इज जो है इज को देख के ही आया है। तो ये डज क्यों आया आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। लास्ट एंड फाइनल रूल की बात करते हैं आज के। इसमें क्या है, कोई भी सेंटेंस है उसके सब्जेक्ट के रूप में ऑल ऑफ अस, अस की जगह पे यू भी हो सकता है, देम भी हो सकता है, नन ऑफ अस उसकी जगह पे you them हो सकता है, वन ऑफ अस इसकी जगह पे फिर से यू और देम भी हो सकता है अस की जगह पे, ठीक है। Any one of us you them हो सकता है, some of us you them हो सकता है, most of you them us ये हो सकते हैं, एवरी वन के साथ हो सकते हैं, आइदर के साथ हो सकते हैं, नाइदर के साथ हो सकते हैं। मतलब ये इनमें से कोई एक सब्जेक्ट है एसर्टिव सेंटेंस का। तो क्वेश्चन टैग के सब्जेक्ट्स में हम we, you, they, according to situation लेते हैं। जैसे कि all of us do this sum, तो अस है तो उसका सब्जेक्टिव फॉर्म वी हो जाएगा, यू है तो उसका सब्जेक्टिव फॉर्म यू हो जाएगा, देम है तो उसका सब्जेक्टिव फॉर्म दे हो जाएगा। तो ये कैन ये सब हम जो है देख के लगाएंगे, जो भी हमारा यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब जो है यहाँ पे बनता होगा उसको देख के हम लगाएंगे। तो ये था हमारा लेसन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट, जिसका नाम क्या है, question tags है। ओके, तो बस इतना ही था आज के वीडियो में। और एक्सरसाइज जैसे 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 एक्सरसाइज चल रही हैं उस तरीके से होती रहेंगी। पहले जो है कॉमन एरर्स की चलेंगी सबकी एक्सरसाइज, ठीक है। बीच में अगर इमरजेंसी है, अर्जेंसी है आपको तो हो सकता है, अन्यथा हम अपने तरीके से वीडियोस बनाते रहेंगे। तो thanks for watching, thank you so much, keep supporting us. 2000 subscribers complete कर चुके हैं, 3000 का टारगेट रहेगा नेक्स्ट, ठीक है। सीधा थाउजेंड्स का टारगेट रखते हैं अभी, और पहले तो 11 के सब्सक्राइबर्स का टारगेट है, हम कितना जल्दी अचीव कर सकते हैं। तो thanks for watching again, thank you so much. अच्छा वीडियो लगा है आपको, इन्फॉर्मेटिव लगा है, यूज़फुल लगा है तो आप कमेंट करके भी बता सकते हैं। और एक हमने नई सीरीज़ शुरू की है जिसका नाम क्या है, संडे कमेंट्स आंसर या फिर वीकली कमेंट्स आंसर्स, उसको भी आप जो है देख सकते हैं। उसमें आपका कमेंट भी शामिल हो सकता है अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है या कोई बात भी है ज़रूरी, तो वो तब भी हम उसमें शामिल करेंगे। तो thanks for watching, thank you so much.